हे विनर्स, आप सांसों से कैसे चमत्कार कर सकते हो, अपनी सेहत ठीक कर सकते हो, अपने माइंड को रिलैक्स कर सकते हो, स्ट्रेस को ख़त्म कर सकते हो, डिप्रेशन से हमेशा के लिए मुक्ति पा सकते हो और लाइफ का हर एक आस्पेक्ट बढ़िया कर सकते हो। जानेंगे आज इस mystical book the science of breath से। लेकिन इस बुक को जानने से पहले हम जानेंगे कि इस साइंस को, इस चीज़ को हर एक इंसान तक पहुंचाने वाले स्वामी रामा कौन थे। स्वामी रामा एक ऐसे मिस्टिकल योगी हुए जिन्होंने अमेरिका में उन साइंटिस्ट्स के सामने जो ये मानते ही नहीं थे कि ऐसा कोई ब्रेथ पावर, योगिक टेक्निक्स ऐसा कुछ होता है या अपनी सांसों पर कंट्रोल करके इंसान किसी चीज़ को कंट्रोल कर सकता है, उन सब के सामने एक मेडिकल रिसर्च लैब में खुद की इच्छा से अपने ऑटोनॉमिक फिजिकल फंक्शंस को कंट्रोल करके उन सबको दिखा दिया। यानी जिन बॉडी फंक्शंस को उस समय से पहले इनवॉलेंटरी कहा जाता था, यानी जिन बॉडी फंक्शंस पर कंट्रोल नहीं किया जा सकता, जैसे हार्ट रेट हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, स्वामी रामा ने अपना हार्ट रेट अपने हिसाब से बढ़ा और कम करके दिखा दिया। अपना ब्लड प्रेशर वो जितना चाहते थे उतना करके दिखाया। उन्होंने अपने बॉडी का टेम्परेचर कम और ज़्यादा करके दिखाया। इनफैक्ट उन्होंने एक हाथ को ठंडा और एक हाथ को गर्म करके दिखाया। इसके बाद वो सब चकित रह गए जब उन्होंने अपने पूरे शरीर से अपने प्राण को निकाल लिया, यानी वो क्लिनिकली डेड डिक्लेयर किए जाने की स्टेट में चले गए जहां पर ब्रेथ नहीं है और इनफैक्ट कोई भी ऑर्गन जो है वो काम नहीं कर रहा है। और उसके बाद वो अपनी सांसों पर दोबारा से कंट्रोल पा करके और अपने शरीर में वापस जो है उस सारी प्रक्रिया को चलाने लगते हैं। और अमेरिका के जितने साइंटिस्ट्स वहां मौजूद थे, जो डॉक्टर्स थे या जितने भी मेडिकल प्रोफेशनल्स थे, उनको ये मानना पड़ा कि माइंड की पावर से या एंशिएंट इंडियन योगिक या breath प्रैक्टिसेस से वाकई हमारी बॉडी को, माइंड को हम इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और न सिर्फ इन्फ्लुएंस कर सकते हैं बल्कि काफ़ी हद तक चेंज कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं। लेकिन ऐसा होता देख जब उन लोगों ने इनसे सवाल पूछने शुरू किए, स्वामी रामा ने उनसे पूछा कि how is it possible, आप ये सब कुछ कैसे कर लेते हो, तो उन्होंने कुछ सीक्रेट्स science of breath नाम की इस पुस्तक में उन सब लोगों के साथ शेयर किए। और वहां के एमडी डॉक्टर रुडोल्फ बेलेंटाइन और एलन हाइम्स ने भी स्वामी रामा के साथ मिलकर इस बुक में, इस किताब में वो सब चीज़ें शेयर की जो कि एक आम इंसान तक पहुंचनी चाहिए। वो ऐसा नहीं कि वो मिस्टिकल सुपर पावर्स उसको मिल जाए, लेकिन हाँ वो अपनी ज़िंदगी को काफ़ी हद तक प्रभावित कर सके, बेहतर कर सके, अपनी सेहत को ठीक रख सके, अपने मेंटल और फिजिकल स्टेट को ठीक रख सके, अपने स्ट्रेस, डिप्रेशन और टेंशन को कम कर सके और अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग की जर्नी पर आगे बढ़ सके। तो वो सब चीज़ें आज मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि हो सकता है ये पूरी बुक को पढ़ना शायद आपके लिए उतना पॉसिबल ना हो, लेकिन मैं इसमें से जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। एक भी मिनट का ये वीडियो बिल्कुल भी मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि हाँ अगर मौका मिलता तो इस किताब को ज़रूर पढ़िए, लेकिन इसकी कंप्लीट डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अब आपने ये बहुत बार सुना होगा कि हमारा शरीर जो है वो पांच तत्वों से मिलकर के बना हुआ है, अग्नि, वायु, जल, पृथ्वी और आकाश, जिनको हम पंच महाभूत भी कहते हैं। लेकिन क्या वो शक्ति है जो इन पंच महाभूतों को जोड़े हुए है? तो हमारे शास्त्रों के अकॉर्डिंगली जो जो ये शक्ति है उसको हमने प्राणवायु कहा है। प्राणवायु वो लाइफ फोर्स है जो हमारी सांसों के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर लगातार प्रवाहित हो रही है। अब उसको अगर कोई भी ब्लॉकेज मिलेगा तो वो प्रभावित हो जाएगी और हमारे शरीर को उतने अच्छे से स्पंदित नहीं कर पाएगी या इंपैक्ट नहीं दे पाएगी। जैसे हमारी प्राणवायु को प्रवाहित करने के लिए एक नली है जिसको हम प्राणवायु नली या फिर हम विंड पाइप भी कहते हैं। अब ये जो विंड पाइप है ये हमारे यहाँ बिल्कुल नेजल एरिया से होकर के हमारे लंग्स तक के ये पाइप जाती है। तो अगर इसमें किसी भी तरह की हमको यहाँ पर ब्लॉकेज मिलती है तो ऐसे में उस पर्सन के लिए प्राणवायु को अच्छे से ग्रहण करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अब ऐसे में जल नेति नाम की एक क्रिया बताई जाती है जो कि स्वामी रामा ने सब लोगों को बताई। अगर आप इस जल नेति को करते हैं तो जितने भी हमारे नेजल पैसेज में जो ब्लॉकेजेस होते हैं, जो एक्चुअल में फिजिकल भी होते हैं लेकिन फिजिकल के साथ साथ कुछ नाड़ी के लेवल पर, जो एनर्जी के लेवल पर ब्लॉकेजेस होते हैं, उन ब्लॉकेजेस को भी खोलने का काम करती है जल नेति। और ये जल नेति क्या है, ये फोटो या वीडियो आपने अक्सर देखा होगा जिसमें एक नाक से पानी डालकर दूसरे नाक से निकाला जाता है। अब ये फोटो देख करके या वीडियो देख करके आप इस जलनेति को प्रैक्टिस मत करने लग जाना, क्योंकि इसको करने के लिए किसी भी जो बिल्कुल जानकार इंसान है उसकी मौजूदगी में ही आपको इसको करना चाहिए। सिर्फ यूट्यूब पर या किसी जगह पर आपने वीडियो या फोटो देख ली उसको देखकर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसको करने के लिए एक स्पेशल तरह के पॉट की ज़रूरत होती है जो कुछ इस तरह से दिखता है और उसके इस पाइप से पानी को डाला जाता है। सिर को एक एंगल पर झुकाकर, उसका एक प्रॉपर तरीका होता है, एक नॉस्ट्रल में पानी डाला जाता है और वो भी बिना नाक से सांस लिए, यानी आपको नाक से सांस नहीं लेना, इसलिए बोल रहा हूँ ये किसी जानकार इंसान की मौजूदगी में ही आप कर सकते हैं, अदरवाइज ऐसे ही बिल्कुल भी ट्राई मत कीजिएगा। और ये जो सांस जब हमको नहीं लेना होता तो उस टाइम पर सांस लेने के लिए हम लोग मुंह का इस्तेमाल करते हैं, और जो पानी इसमें डाला जाता है वो नॉर्मल पानी नहीं होता, बल्कि उसको सबसे पहले तो गुनगुना किया जाता है, ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा, मतलब एक गुनगुना सा पानी कर लेते हैं ताकि वो जो है हमारे अगर किसी तरह का म्यूकस है या एनर्जी ब्लॉकेजेस हैं उनको क्लियर कर पाए। दूसरा, उसमें जो एप्सम सॉल्ट है जिसको हम सेंधा नमक कहते हैं, वो नमक उसमें डाला जाता है, उसको नमकीन बनाया जाता है। तो ये किसी भी एक्सपर्ट की गाइडेंस में आप जलनेति को कर सकते हैं, जो कि न सिर्फ एक फिजिकल ब्लॉकेज को बल्कि एक एनर्जी ब्लॉकेज जो कई बार हमारी ज़िंदगी में कुछ लो वाइब्रेशनल मोड के कारण आया होता है उसको भी क्लियर करता है, जिससे हमारी प्राणवायु बहुत सही तरीके से बिना रुकावट के हमारे शरीर में प्रवाहित हो सकती है, लंबा जीवन दे सकती है, बहुत सारी बीमारियों से बचा सकती है। और ये जल नेति करने से आप देखोगे कि बहुत सारे छोटे-छोटे तरह के जो यू नो एलर्जी के रोग होते हैं, सर्द गर्म जल्दी हो गया, बुखार जल्दी हो गया, कई लोगों को रेस्पिरेटरी इश्यूज होते हैं, वो बहुत अच्छे से सॉल्व होने लगते हैं। और हाँ, इस प्रक्रिया को सीखने के बाद आप वीक में इसको दो बार भी करेंगे तो बहुत बढ़िया काम करेगी। वैसे 3 से 4 बार रिकमेंड किया जा सकता है, लेकिन 2 बार ज़रूर कीजिए। अब इसके बाद एक और ऐसी क्रिया है जो कि स्वामी रामा बताते हैं, जो हमारे शरीर को स्पंदित करने के लिए और हमारा अपने ऊपर कंट्रोल बढ़ जाए इसके लिए बहुत बढ़िया काम करती है।
ये क्रिया जो है इसको इन्होंने बोला है नाड़ी स्पंदन क्रिया, जिसको हम नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कहते हैं, अनुलोम विलोम। अच्छा, ये जितना सिंपल सुनाई देता है अनुलोम विलोम, ये उतना सिंपल है नहीं। ये अनुलोम विलोम अपने आप में किसी चमत्कार से कम नहीं है। और आज मॉडर्न मेडिकल साइंस या मॉडर्न साइंसेज इसको जो बोल रही हैं ऑल्टरनेट नेजल ब्रीदिंग या कार्डियक कोहरेंस ब्रीदिंग, सुनने में थोड़ा फैंसी सा लगता है, लेकिन जब हम अनुलोम विलोम सुनते हैं तो हाँ ठीक है, एक प्राणायाम है या फिर एक नाड़ी शोधन की प्रक्रिया है, प्राणायाम अगर नहीं कुछ लोग बोलते तो, लेकिन ये उससे बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत ज़्यादा बड़ी। अब स्वामी रामा जो हैं वो इस बुक में हमको बताते हैं कि अगर हम लेफ्ट नॉस्ट्रल से अपनी सांस को लेते हैं तो इस पर आपके शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्योंकि ये चंद्र नाड़ी है, इड़ा जो है ये ठंडक हमारे शरीर को देती है, तो ये किसी भी तरह की शरीर में गर्मी बढ़ी हो या किसी भी तरह का शरीर में इम्बैलेंस हो, पीस ना हो माइंड में, तो ये वो ठंडक देने के साथ साथ ये पीस देती है। ठीक उसी तरह जो राइट नॉस्ट्रल है, यहां से जब हमारी सांस चलती है तो इससे हमारा शरीर एक्टिव हो जाता है, क्योंकि ये गर्मी का केंद्र है, ये सूर्य नाड़ी है, गर्म है, गर्मी का केंद्र है, एक्टिवेशन हमारे शरीर की कर देती है। किसी को लोगों को सुस्ती आती है, आलस आता है, या किसी भी तरह का काम करने का मन नहीं करता, एनर्जी नहीं रहती शरीर में, मल्टीविटामिन्स खाने पड़ते हैं, तो ये सूर्य नाड़ी को अगर आप एक्टिवेट करें तो ये आपके शरीर के अंदर वो एनर्जी रेगुलेशन का काम करती है। अब इस सबको हमारे स्वर शास्त्रों में काफी समझाया गया, लेकिन मैं इसका इस बुक के माध्यम से जितनी बात हुई है, swar vigyan पर अलग बात करेंगे किसी दिन, लेकिन अभी इस बुक में जितनी बात हुई है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो इसे आप ट्राई कर सकते हैं जब भी आप कभी लो फील कर रहे हो या एनर्जी आप बिल्कुल डाउन फील कर रहे हो, लग नहीं रहा कि कोई काम करने का मन है, तो उस टाइम पर आप अपने लेफ्ट हैंड साइड करवट लेकर के सो जाओ, लेट जाओ। और लेफ्ट हैंड साइड लेटने से क्या होता है, हमारी राइट नॉस्ट्रल एक्टिवेट हो जाती है, ये नेजल पैसेज हमारा खुल जाता है, और थोड़ी ही देर में ये नेजल पैसेज खुला तो ये आपके शरीर को एनर्जी से भर देगा, एनर्जी आप महसूस करने लगेंगे बाकायदा कुछ 10-15 मिनट में। लेकिन वहीं अगर आपने राइट हैंड की तरफ राइट साइड पर करवट ली, यानी राइट हैंड आपका नीचे रहा, तो आपका लेफ्ट नॉस्ट्रल जो है थोड़ी देर में एक्टिवेट हो जाता है, जो आपको पीस देता है, कामनेस देता है, एजिटेशन के मोड को शांत करता है, जिससे कि आपको नींद भी बढ़िया आती है, धीरे-धीरे लोगों का इंसोम्निया खत्म होने लगता है। तो इसलिए इन्होंने कहा कि जो अनुलोम विलोम की प्रक्रिया है वो आपके लेफ्ट नॉस्ट्रल और आपके राइट नॉस्ट्रल, सूर्य और चंद्र दोनों को प्रभावित करती है, जिससे आपके शरीर में एक कामनेस का भाव भी आता है और आपके मन के अंदर जितने भी नेगेटिव विचार हैं शांत होते हैं। आपके शरीर के अंदर वो एनर्जी जाने से, आपके शरीर को वो एनर्जी मिलने से, ऊर्जा मिलने से वो बहुत सारे रोगों से कॉम्बैट करने की ताकत भी डेवलप करता है। और अनुलोम विलोम करने से आपके चेहरे पर एक प्रकार का तेज बढ़ता है। आपके शरीर के लिए जितनी जरूरी है उतनी आपकी ब्यूटी, आपकी लॉन्जेविटी के लिए भी ये क्रिया बहुत बढ़िया अहम रोल प्ले करती है। और इससे आप देखेंगे कि कई तरह के मानसिक विकारों से भी आप जो है परे हट रहे हैं, दूर जा रहे हैं, और आपके शरीर के अंदर भी इसके बहुत अमेजिंग इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। और स्वामी रामा ने तो यहां तक कहा है कि अनुलोम विलोम करने से हमारा जो प्राण ऊर्जा है, जो प्राण शक्ति है, वो बैलेंस में होती है, जिससे कि आप एक बहुत खूबसूरत बिना डिजीज के और बहुत शानदार जिंदगी का अनुभव भी कर सकते हैं, अगर ये प्राण शक्ति आपके अंदर रेगुलेट, स्पंदित सही तरीके से हुई और बढ़ी तो।
ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए अनुलोम विलोम प्राणायाम। और प्राणायाम पर तो मैंने एक पूरा वीडियो बनाया है डिटेल में कि कैसे कौन से प्राणायाम आप कर सकते हो। इनफैक्ट इस बुक में भी आगे इन्होंने कई प्राणायाम बताए, इन्होंने भ्रामरी बताया, इन्होंने उज्जयी बताया, इन्होंने उद्गीत प्राणायाम बताया, जिनको मैं अभी इतनी डिटेल में शेयर नहीं कर रहा हूं क्योंकि उन सबको मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी आपके साथ शेयर किया हुआ है कि वो आपके लिए क्या काम कर सकते हैं। और कई लोगों के तो बल्कि हमारे पास कमेंट्स आते हैं, आप हैरान रह जाएंगे सुन करके कि सर पंद्रह पंद्रह साल से गोली खा रहा था, ये दिक्कत थी, फलानी प्रॉब्लम थी, बीपी ठीक नहीं हो रहा था, ये नहीं हो रहा था, और ये कुछ प्राणायाम जिंदगी में अपनाए, आधा घंटा अपने आप को दिया है सर, और ये सब चीज़ें जाने लगी। पंद्रह साल से परेशान था, लेकिन पंद्रह दिनों के अंदर उसके you know काफ़ी इफेक्ट्स मैंने कम कर लिए हैं। तो ये प्राणायाम बहुत पावरफुल चीज़ है, आपके प्राणों को एक नया आयाम देता है। आज से मैं कहूँगा अभी से ही अगर आप इसको अपने ज़िंदगी में उतार लेते हैं किसी एक्सपर्ट की गाइडलाइंस के साथ, तो इसको ज़रूर शुरू कीजिए। अब इसके बाद स्वामी रामा ने जो बहुत ही बेहतरीन चीज़ हम सब लोगों के साथ शेयर की वो था डायाफ्रेगमेटिक ब्रीदिंग, यानी ऐसी ब्रीदिंग जिसमें हम गहरा लंबा सांस लें। यानी डायाफ्रेगमेटिक ब्रीदिंग हम कर नहीं रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा शैलो ब्रीदिंग कर रहे हैं, बहुत छोटी सांस चल रही है, ऐसा लगता है सांस हमारी चेस्ट में जा रही है। बेसिकली तो वो हमारे लंग्स में जाती है, लेकिन वो हमारे लंग्स के भी जो बिल्कुल लोअर पोर्शन है, डायाफ्राम जो है उसको एक्सपैंड नहीं कर रही है, जिससे हम में से ज़्यादातर लोग अपने लंग्स की आधी कैपेसिटी को भी, इनफैक्ट थर्टी परसेंट कैपेसिटी को भी यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। आप नोट करो, आपकी सांस बहुत शैलो चल रही है, यहीं से वापस जा रही है, वैसे वो लंग्स में जा रही है, समझाने के लिए बता रहा हूँ, इतनी छोटी है ऐसे लगता है कि यहीं से वापस जा रही है। और उसको पहचानोगे कैसे कि जब भी आप सांस लेते हैं तो आपका पेट फूलना चाहिए, और जब आप सांस वापस से छोड़ते हैं तो आपका पेट जो है वो अंदर जाना चाहिए, तो आपको पता चलेगा कि आप डायाफ्रेगमेटिक ब्रीदिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे। और ये जो डायाफ्रेगमेटिक डीप ब्रीदिंग है, एक तो ये आपके पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है, यानी एक ऐसा सिस्टम जो आपको एजिटेशन से, फाइट एंड फ्लाइट मोड से बाहर निकालता है। एक ऐसा सिस्टम जो आपकी बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस हार्मोन है कॉर्टिसोल, उसका रिलीज होना उसके ऊपर इंपैक्ट डालता है, उसको कम करता है। एक ऐसा सिस्टम पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो आपके हैप्पीनेस केमिकल जो न्यूरोट्रांसमीटर है जिसको सेरोटोनिन कहा गया, उसके प्रोडक्शन को बढ़ाता है। तो अगर हम गहरी सांस लेकर के जाते हैं और वही सांस जब हमारे डायाफ्राम्स के थ्रू हमारे ब्लड स्ट्रीम में प्रॉपरली मिक्स हो पाती है, तो वो हमारे शरीर के हर एक ऑर्गन को, हर एक अंग को, कोने कोने को, सेल सेल को स्पंदित करती है। और अगर हमारी सांस बिल्कुल छोटी रही तो कहीं ना कहीं ये हमारे शरीर के लिए बहुत सारा fight and flight mode activate करती है, स्ट्रेस में रखती है। इसलिए मैं अक्सर लोगों को बोलता, लोग मानते नहीं कर, उनको लगता है हाँ ठीक है, जब तक कोई you know हज़ारों रुपए की गोली दवाई नहीं मिलेगी तब तक लगेगा ही नहीं माइंड के अंदर, ये भी प्लेसिबो है एक किस्म का कि दवाई मिली तो लगेगा ठीक हुए हैं, सांस लेने से कैसे ठीक हो सकता है। लेकिन एक्चुअल में आपका स्ट्रेस टिकता नहीं।
आप डिप्रेशन में जा नहीं सकते, आप एंजाइटी के पेशेंट बन नहीं सकते अगर आप डायाफ्रैग्मेटिक ब्रीदिंग करते हैं। दिन में पाँच से दस से पंद्रह मिनट जितना समय आपको मिले, खाली पेट करेंगे तो और शानदार। बैठ जाइए, आराम से सांस को लीजिए और अपने बिल्कुल लोअर एब्डोमेन तक लेकर के जाइए और उसको धीरे, जल्दी नहीं कर, ऐसा नहीं कि गहरी सांस लेनी है तो एकदम से नहीं, बिल्कुल आराम से सांस लीजिए, तीन चार पाँच सेकंड, छः सेकंड, दस सेकंड आराम से इनहेल और उतनी ही देर में आप एक्सहेल कीजिए तो आप देखेंगे कि ये आपके शरीर के अंदर प्राण ऊर्जा को बढ़ाएगी, बहुत सारी डिजीजेस से कॉम्बैट करोगे, आपका धीरे धीरे अपने ऊपर कंट्रोल आने लगेगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट, स्वामी रामा कहते हैं कि आप अगर कुछ नहीं भी कर रहे हैं तो भी आप अपनी सांसों को महसूस कर सकते हैं और ये महसूस करना भी अपने आप में आपकी प्राण ऊर्जा को आपके शरीर में बढ़ाना है। जैसे आप क्या कर सकते हैं कि हर सांस जो आप ले रहे हो उसको लेने के साथ उसको आप महसूस कीजिए, सांसों पर ध्यान देना शुरू कीजिए। ये वही मेथड है जिसको बुद्ध ने अनापान सती योग कहा है, जिसके रास्ते बुद्ध उस एनलाइटनमेंट को उपलब्ध हुए कि अपनी सांसों की माला बना ली, सांसों को देखते रहे। तो जब भी आपके पास समय हो सिर्फ अपनी ब्रेथ पर फोकस, ब्रीदिंग पर फोकस कीजिए। ये सांस अंदर गई और फोकस करने का सबसे अच्छा तरीका है, ये नाक से टकराई, ये अब यहाँ आई, ये अब गले में आई, ये अब चेस्ट में आई, ये अब नीचे लंग्स में आई, ये डायाफ्राम एक्सपैंड हुआ। यानी आप ऐसा महसूस करते जाएं कि ऐसे ऐसा सांस प्रवाहित हो रही है और इसी तरह से जाते हुए सांस की फीलिंग लो और वापस आते हुए सांस के लिए अवेयर हो जाओ। और इसके साथ स्वामी रामा बताते हैं कि सबसे अहम रोल आपकी प्राण शक्ति को पकड़ने में, आपके मन पर कंट्रोल पाने में, आपके मन को काबू करने के लिए एक छोटा सा स्टेप कर सकता है, वो ये कि जब भी आप ये गहरी सांस ले रहे हों, उसके प्रति उसकी फीलिंग पूरी ले रहे हों, तो वो जो दोनों सांसों के सांस लेने और सांस छोड़ने के बीच में जो गैप है, उस गैप को आप बड़े ध्यान से देखिए। जैसे आपने एक सांस ली गहरी और एक सांस छोड़ी, उसके बीच में एक छोटा सा गैप है, उस गैप को देखने की कोशिश करो अवेयरनेस के साथ। आपका कंट्रोल आपकी सांस के ऊपर बढ़ने लगेगा। आप देखेंगे कि ये प्रैक्टिस आपकी मेडिटेशन जैसी एक प्रक्रिया बन जाएगी, बहुत पावरफुली हेल्प करेगी और आपके शरीर पर, आपके मन पर, आपकी बुद्धि और अहंकार पर एक बहुत शानदार कंट्रोल डेवलप करने में आपकी सहायता करेगी, जिसको और, और बहुत सारी चीज़ भी स्वामी रामा ने science of breath में बताई है। बेसिकली इनका जो उद्गम है वो कहीं ना कहीं swar vigyan से हुआ है। तो अगर आप चाहेंगे तो बहुत जल्दी उस पर भी बहुत सारे डिटेल्ड वीडियो आपके लिए लेकर के आऊँगा, क्योंकि ये वो एंशिएंट इंडियन योगिक साइंसेज हैं जिनको दिखाकर स्वामी रामा ने अमेरिकन साइंटिस्ट्स के, डॉक्टर्स के होश उड़ा दिए थे। और लेकिन ये जो हमारे योगी थे, इन्होंने बहुत चीज़ों को पहले जान लिया था, पहचान लिया था, अपने अंदर उतर गए थे। ऐसे ही महर्षि पतंजलि, ऐसे ही स्वामी रामा, ऐसे ही महर्षि महेश योगी, ऐसे ही स्वामी योगानंदा, ये सब वो लोग हैं, अवधूत बाबा, ये सब वो लोग हैं जो अपने अंदर उतर के इन चीज़ों को जान करके हमको बता करके, अगर आप चाहेंगे कि ऐसे और वीडियोस आपके लिए लेकर के आऊँ, कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर कर पाऊँ जो आज मॉडर्न साइंस को थोड़ी कम साइंटिफिक लगती हैं, क्योंकि जब वो इन सब चीजों को प्रूव नहीं कर लेते तब तक उनके लिए मानना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन जैसे स्वामी रामा ने सब अमेरिकन को चकित कर दिया, न सिर्फ साइंटिस्ट्स को बल्कि मेडिकल प्रोफेशनल्स को, बड़े-बड़े डॉक्टर्स को, और ये दो लोग जिन्होंने इनके साथ ये बुक लिखी है दोनों एमडी डॉक्टर्स हैं अमेरिका के। तो ये वो साइंसेज हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके साथ शेयर करूं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इन सब योगियों की ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करूं ताकि आप अपनी ज़िंदगी में अपनी वाइटल हेल्थ को अमेजिंगली बढ़िया बना सकें, अच्छे ऑप्टिमम हेल्थ को अचीव कर सकें और ये सब चीज़ें आपकी ज़िंदगी में बखूबी इंपैक्ट डालें। तो मुझे कमेंट करके सिर्फ एक छोटा सा कमेंट ज़रूर बताइएगा। जुड़े रहिए मेरे साथ, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं और ऐसी मैंने बहुत सी बुक्स पर आपके लिए ऑलरेडी वीडियोज़ बना करके रखे हैं जो आपकी हीलिंग की जर्नी को सुपर तेज बढ़ा सकती हैं। जैसे आ, मैंने अभी क्वांटम हीलिंग नाम से एक दीपक चोपड़ा की बुक है, उस पर मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया। मैंने you are the placebo by doctor Joe Dispenza, Louise Hay you can heal your life, anatomy of an illness by Norman Cousins, seven spiritual laws of success by Deepak Chopra. ये सभी बुक्स के लिंक्स जो हैं, इनके वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और कुछ एक एंड स्क्रीन में भी आएंगे। जरूर चेक करना, बिल्कुल मत भूलना। और वीडियो अच्छा लगे और लोगों के साथ शेयर करो ताकि लोग इन योगिक वैदिक प्रैक्टिसेस के साथ, एंशिएंट साइंसेस के साथ जुड़ें और अपने ज़िंदगी को बदलें और उसमें बदलाव लेकर के आएं। थैंक यू सो मच मेरे साथ जुड़े रहने के लिए और इस वीडियो पर इतना समय देने के लिए, ध्यान से देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। धन्यवाद।
मैं ANURAG RISHI, एक holistic wellness कोच और एक ट्रांसफॉर्मेशनल स्पीकर, हर साल आपके लिए लेकर के आता हूं हील योर सोल, एक ऐसा पावरफुल इवेंट जहां चार दिन मेरे कुछ पार्टिसिपेंट्स, कुछ सिलेक्टेड लोग मेरे साथ हिमालय की गोद में, पहाड़ों में, वादियों में कुछ ऐसा समय बिताते हैं जहां पर मैं उनके लिए बहुत खूबसूरत माइंड प्रोग्रामिंग्स करता हूं, जहां पर लगातार बहुत से पार्टिसिपेंट्स एक ही जगह पर बैठकर पावरफुल विजुअलाइजेशंस करते हैं हाई पॉजिटिव वाइब्रेशंस के साथ। और ये चार दिन आपकी जिंदगी में कितना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेकर के आ सकते हैं, इसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते, क्योंकि हम अपनी जिंदगी की भागदौड़ में, व्यस्तता में, बहुत सी चीजों में अपनी जिंदगी में मिलने वाले कुछ उन बहुत छोटे क्लूज को खो रहे होते हैं जिनको हम उन चार दिन के अंदर उस हील योर सोल इवेंट में पा जाते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं मेरे साथ इस इवेंट में जुड़ना, दो, तीन, चार, पांच सितंबर को।
हील योर सोल उस इवेंट का नाम है, उसका जो डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वहाँ पर आप एक फॉर्म फिल कीजिए, हमारी टीम आपको कॉल करेगी अगर वो उसमें आप हमारे साथ जुड़ना चाह अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो ये क्रिएटिव देख लीजिए, डेट्स, प्राइस, सब चीज़ें आपको सूट करती हैं तो वो फॉर्म फिल कीजिए ताकि मेरी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर सके और आप इस जर्नी पर मेरे साथ जुड़ सकें।